पाठ आठ, Gilheri और चना। एक चने से बहुत सारे चने कैसे बन जाते हैं, आइए पढ़े और जानें। एक दिन की बात है, एक लड़का बाजार से चने खरीदकर घर ले जा रहा था। उसके थैले में से एक चना रास्ते में गिर गया। एक Gilheri उधर से जा रही थी। उसने देखा कि रास्ते में अकेला चना पड़ा है। वह सोचने लगी, क्या करूं, इसकी क्या सहायता करूं? उसे एक उपाय सूझा। उसने थोड़ी-थोड़ी मिट्टी लाकर चने पर डाल दी। चना मिट्टी से पूरा ढक गया। हाँ, अब ठीक है, ऐसा कहकर Gilheri चली गई। Gilheri को चने की फिक्र थी, चना कहीं फिर से खुल न जाए, इसलिए वह प्रतिदिन आकर उसे देख जाती थी। एक दिन तेज आंधी आई, आसमान में काली घटा छा गई, बिजली चमकने लगी, वर्षा होने लगी। इससे मिट्टी गीली हो गई। गीली मिट्टी के नीचे दबा चना भी पूरी तरह भीग गया। दो दिन बाद Gilheri चने को देखने आई। चना मिट्टी में दबा था। अगले दिन उसने देखा कि चना जहां दबा था वहां जमीन से कुछ निकल रहा था। अगले दिन उसने और पास आकर देखा कि वहां एक अंकुर निकल आया था। कुछ दिनों में अंकुर बड़ा हो गया और पौधा बन गया। उस पर छोटे-छोटे पत्ते दिखने लगे। एक पतला सा तना भी बन गया था। Gilheri ने पौधे से पूछा, यहाँ जमीन में एक चना दबा था, वह कहाँ गया? पौधा बोला, मैं उसी चने से तो निकला हूँ। जमीन के नीचे मेरी जड़ है जो मुझे पकड़ कर रखती है और पत्तियां मेरा भोजन बनाती हैं। पौधे की बात सुनकर Gilheri को बहुत आश्चर्य हुआ। पौधा धीरे-धीरे बढ़ता गया। सूरज का प्रकाश और हवा के मिलने पर पौधा खुश होता, खिल उठता। उसे खुश देखकर Gilheri भी खुश होती। एक दिन Gilheri ने देखा कि पौधे पर बैंगनी रंग के छोटे-छोटे फूल निकल आए हैं। कुछ दिनों बाद उन फूलों की जगह गोल-गोल से दाने लटके दिखाई दिए। Gilheri ने पौधे से पूछा, ये गोल-गोल क्या है? पौधा बोला, इन दानों के अंदर ही हरे-हरे चने हैं। इन दानों से निकलकर कुछ दिनों में ये वैसे ही चने बन जाएंगे जिनसे मैं बना था। Gilheri बहुत खुश हुई। वाह, एक चने से कितने सारे चने बन गए हैं।